हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel study cafe पे। दोस्तों, चावल के बिना भारत में लोगों का खाना कंप्लीट नहीं होता। भारतीय कहीं भी हों, चावल खाए बिना नहीं रह पाते। लेकिन पिछले कुछ महीनों से चावल की कीमत में तेजी ने सरकार की चिंता बढ़ा दी है। चावल की बढ़ती कीमत पर नियंत्रण पाने के लिए केंद्र सरकार ने चावल के निर्यात पर सख्त फैसला ले लिया है। सरकार ने बासमती चावल को छोड़कर सभी कच्चे चावल के निर्यात पर रोक लगा दी है। चावल निर्यात में भारत की हिस्सेदारी 40 फीसदी है। ऐसे में निर्यात पर लगे बैन से कई देशों की चिंताएँ बढ़ने लगी हैं। दोस्तों, देश में पिछले 12 महीनों में चावल की कीमतों में ग्यारह दशमलव पाँच फीसदी का इजाफा हुआ है। पिछले तीन महीने से चावल की कीमत लगातार बढ़ रही है। ऐसे में कीमतों पर नियंत्रण पाने के लिए सरकार ने सख्त कदम उठाया है। केंद्र सरकार ने चावल के निर्यात पर बड़ा फैसला लेते हुए बासमती चावल छोड़कर सभी चावलों के निर्यात पर बैन लगा दिया है। घरेलू आपूर्ति बढ़ाने और बाजार की कीमतों को काबू में रखने के लिए सरकार ने यह फैसला लिया है। सरकार ने देश से निर्यात होने वाले कुल चावल में गैर बासमती सफ़ेद चावल की हिस्सेदारी लगभग 25 प्रतिशत है। वहीं दुनिया के कुल चावल निर्यात में भारत की हिस्सेदारी 40 परसेंट है। भारत के इस फैसले से अमेरिका समेत कई देशों पर असर पड़ा है। दोस्तों, भारत के इस फैसले का असर दुनिया भर के देशों पर होने वाला है। भारत में घरेलू कीमत पर नियंत्रण पाने के लिए यह फैसला लिया, लेकिन इसने दुनिया भर में महँगाई की चिंता बढ़ा दी है। दरअसल बारिश की अनियमितता के कारण धान की फ़सल को काफ़ी नुकसान हुआ है। धान की पैदावार करने वाले प्रमुख राज्य कर्नाटक, पश्चिम बंगाल, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु में कम बारिश के कारण धान की पैदावार प्रभावित हुई है, जिसकी वजह से आने वाले दिनों में चावल की कमी और कीमतों में तेज़ी की आशंका को देखते हुए सरकार ने चावल के निर्यात पर रोक लगाने का फैसला किया है। पिछले साल भारत ने 22 मिलियन टन का Rice export किया था। वहीं दूसरी तरफ़ रूस ने अनाज समझौता तोड़ दिया है। रूस ने यूक्रेन के साथ काला सागर अनाज समझौते को तोड़ दिया, जिसके कारण वैश्विक खाद्य संकट की आशंका पैदा हो गई है। रूस के इस समझौते को तोड़ देने से विश्व अनाज बाजारों को तगड़ा झटका लगा है। रूस से इस समझौते से बाहर आने के बाद एशिया, मध्य पूर्व और अफ्रीकी देशों के लिए खाद्यान्न संकट गहराता जा रहा है। अनाज की कीमतों में बेतहाशा बढ़ोतरी हो रही है। एक तरफ़ रूस का अनाज समझौते से बाहर आना और दूसरी तरफ़ भारत द्वारा गैर बासमती सफ़ेद चावल के निर्यात पर रोक लगाने के बाद से पूरे विश्व पर इसका असर पड़ सकता है। वैश्विक स्तर पर खाद्यान्न संकट का खतरा मंडरा सकता है। तो thank you so much guys for watching the video. Like, share and subscribe the channel. Thank you so much.